प्रोजेक्टायल मोसर में अधी सबसे कटिन सवाल कहीं से बनते हैं तो इसी टॉपिक से बनते हैं तो बहुत ही ध्यान से समझ गए तो यह टॉपिक आपके लिए काफी अत्तक आसान भी हो जाएगा ठीक है अच्छा तो सबसे पहले यह आप रिकॉल किजिए तो प्रोजेक् यह ट्राउंड पर टकरा जाता था इन दौनों ही सिचुएशन में हम लोग क्या करते थे कि हमारे पास एक होता था यह एक्स और इसके परपेंडिगुलर एक ही यह भाई है हम लोग दोनों कंडिसन में यह करते थे और फिर हमारे पास जो एक्सिटी था बेलश्टी थी या फिर एक्स एवाई तो यहाँ पर एक्स की वेल्यू होती थी जीरो क्योंकि होरीजॉंटल डारेक्शन में कोई भी एसेंज का कंपोनेंट था नहीं है जी की वेल्यू जो थी सारी की सारी इस वाई वाली डारेक्शन में थी राइट नाव अविश्क यह लूप पॉस्ट या निगेटिव हमारे फ्रेंस फ्रेम पर डेपेंड कर दी थी हमने किस डारेक्शन को पॉस्टिम माना या किसको निगेटिव यही होती थी और बहुत ही ऐसानी से हम लोग नुमेरिकल्स को सॉल्व कर पाते थे नाव अब यहाँ पर आ गया आपके पास एक इंक्लाइंड प्लेन तो क्या सिच्वेशन सेम रहने वाली है आए समझते देखिए यदि आप सेम तरीके से एक्स वाई मान कर और उसके बाद एस्टेशन को उसके कंपोनेंट में ब्रेक करकर आप इसको सॉल्व तो कर सकते हैं लेकिन कई वार एक्क्वेशन कुछ इतनी डिफिकल्ट हो तो यहां पर हमने किया किया था हमने किसी फी प्रोजेक्टाईल मोशन को दो कंपोनेंट ब्रेक कर लिक कर लिए था एक्स और यहां पर हम लोग sound plane में भी दो कंपोनेंट इक्रिकוח यू अरभ घ्र पर अचक्वेशन और इसके THIS या होता है अब नया क्या करेंगे हम लोग यह करेंगे कि हमारा जो इंक्लाइंड प्लेन है इसको मानेंगे अपनी नई एक्स ले लिख दे रहा हूं त्टिक है और आप इसके पर्पेंडिकुलर हमें जो एक वाई मिलेगी देखो यहां से ऐसी यह हो जाएगी हमारी नई यानि की यदेस अब हम अपनी सारी बेलस्टिटी एसलेरेशन इस नई एस डेस और यदेस के अलोंग ब्रेक करेंगे तिक है यानि की कंपोनेंट के फॉर्म में लेंगे और उससे जो भी क्यूसेंस बनेंगी उससे स्मझब आ रही है नव तो यहां पर आप ध्यान से देखो इसकी स्पीट इमाल यहां पर यह चम्पोनेंट बनेंगे एक क्या में बनेगा इस प्लैन के साथ बना रहा है उससे यह आ पर ध्यान से देखो तो ग्राउंड के साथ थीटा अलफा है पर हम क्या निकाल रहे हैं केवल हम लोग निकाल रहे हैं केवल पार्टीकल के वेलश्टी के द्वारा बनाया हूँ एंगल सिर्फ औसर्फ निंग्लाइंड प्लेन के साथ तो वह आपका यहां पर थीटा इसी प्रकार बाइट आक्शन स्पीड क्या हो जाएगी आपको मिल ज कें देए कि आपको देखनें अतनी हो जाए एग चला के हमारा माहेस की तरफ है और देह यहाँ आपको माहेस डेस को होगा इसको निकालनेका जोटे हम लोग सोड़ा सा numbering करते है एक है एक्स देस्यान देजिए और पराने एक्स और पराने य परेंडिकुलर रहेट तो देखो वाइट वाइट परफेंडिकुलर याने की एंगल टू और एंगल थरी मिलके ऊना हैंगे 90 वैट और एंगल 2 और एंगल बन मिलके गवनारे 90 इसका मतलब क्या हो गया देखो एंगल टू की वेल्यू क्या हो जाएगी एंगल टू की वेल्यू मिलेगी आपको पाइवाइट टू माइनस आलफा और एंगल ती क्या मिल जाएगी आलफा तो यहां पर क्या मिलेगी सी वात है जी कॉस अलफा राइट यहां पर ध्यान देजिए जो अलफा है ना यह एंगल किसका है एंग्लान का और उसी के कोडिंग आपको यहां पर एसेसन की वैल्यू मिल रही है जो बलशुतिक की वैल्यू आप देखे हो द्यान से तो आपको ठीटा की फसमें मिल रही है तो थोड़ा सा आपको याद रखना है अच्छा दूसी चीज़ आपको याद रखने है कि अर बदल की बार हो गई जी कॉस अलफा यह थोड़े से चेंजिस हैं ना साथ ही आपको इची याद रखनी है क्या कि पहले जो हमारी जो कंडिशन थी ना इस तरह वाली कंडिशन ठीक है या इस तरह की कंडिशन इसमें यह जो कंपोनेंट है न यू एक्स यह पूरे के पूरे मो है वो अंचेंज रहता था बट यहाँ पर देखो नए कंडिशन में क्या आए कि यहाँ पर देखो एस के डिरेक्शन में एक एसलेशन है जी साइन अलपा इसकी वजह से बढ़ेगी या गटेगी तो यह जो फ्याले बढ़ेटी एक्स डाक्स में कॉंस्ट रह रह रही थी वो अब कॉंस्टेंट नहीं रहेगी वो भी चैंज होगी यतना आपको याद रखना है तो इनी सारी चीजों का यूज करके हम लोग एक्क्विशन्स बनाएंगे और उन एक्क्विशन्स को सॉल्व करने पर हमें जो भी प्रॉब्लम दियोगी उसका आंसर मिलेगा तो नहीं हमारी वाइड अक्शन में क्या हो जाएगी आपकी यू साइन थिटा और हमारा एसलेशन बाइड बाइड अक्शन का हो जाएगा माइनस जी कॉस अलफा ठीक है अच्छा तो यदि हमें निकालना हो थालाइट का टाइम ठीक तो यहां पर कैसे निकाल देता हम लोग यहां पर अपनाने वाले हैं तो देखिए क्या होगा कि जो एक मैक्जिम हाइट जो भी एचीब करेगा इस नई बाई की डारेक्शन में ठीक है वहाँ पर जाकर पार्टिकल शुटी क्या हो जाएगी जीरो उस कंडिस्म में जैसे हम लोग यहां पर पूट करेंगे वी इसकल आपको यहां पर क्या मिलेगा टाइम इसकल टू यू साइन थीटा अपॉन जी कॉस अलफा ठीक है तो टूटल टाइम फ्लाइट का क्या हो जाएगा यह तो अभी शिर्प गई है लोटके भी आएगी सेम तरीके से सो टाइम में आपका हो जाएगा इंटू टू कर देंगे तो आपको जो ने टाइम मिला फ्लाइट का तो हो गया टू यू साइन थीटा पॉन जी कॉस अलफा राइट क्लिजनी सी बात यहां तक कोई डाउट नहीं है तरीका से में निकालने का बस बैल्यू चेंज हो गई है राइट ओके नौ अब ध्यान दीजिए रेंज का इसे देखिए इस इन्क्राइंट प्लैन पर यहां से यहां तक गया है तो यह जो डिस्टेंस है यह हो जागी आपकी नई रेंज वैट तो इसको कैसे निकाल लेंगे देखिए तो हम लोग जो फर्मुला यूज करते हैं क्या करते हैं देखो एस इसकोल टी है ना यह क्या है टो अब देखो पार्टिकल जा रहा इस डारेक्शन में और जो एस डारेक्शन में है तो क्या हो जाएगा रेटारडेशन यानिकि आप यूज कर सकते हो निगेटे वैल्यानिकि आपर माइनस लगा हुआ है तो एस इस बात बस आप इस फर्मूले इंपोर्ट कर दीजिए ठीक आपका टाइम का स्कॉयर इस सारी वैल्यू आप पूट कर दीजिए इसमें तो आपको पूट करने के बाद आप सही से क्लिक्शन करोगे तो आपको यह वाली रेंच की वैल्यू मिलेगी आप आप ध्यान दीजिए देखो आर इसकल टू क्या है यू स्कॉयर साइन टू थी यहां पर नेगेटिव सान आ रहा है यादी डाउन वार्ड आ रहा होता है यानिक इन्क्लाइन प्लेन ऐसा है और यहां से कोई चीज़ चीज़ जा रही इस तरफ तो यहां पर पॉस्टिव आ पर पॉस्टिव कर सकते एक तरीका दूसरा क्या अगर हो गे आपको इसारी सा मिलेगा ऐसे प्लस और यहां पर भी प्लस ठीक है जैसे आपको अच्छा लगे आप समझ सकते तो यह दो तरीके हो गए रेंज टाइम निकालने के राइट बस अब इनीका मैनुप्लेशन होगा बार बार और आपको मिलेगे नहीं सारी प्रोब्लम्स और उनके सॉल्यूश तो जालते तर क्या पूचेगा मैग्जिमम वैल्यू पूचेगा अब यहां पर हम लोग यूज करेंगे डिफ्रेंसेशन को उसके पहले समझते हैं जो आर है किसके साथ बैरी कर रही देखिए इसका जो इनक्लिशन है वो कॉंस्टेंट है यू की वैल्यू कॉंस्टेंट ह तो सिर्फ बचा क्या बैरी क्या हो रहा है और केवल थीटा बैरी हो रहा है तो कभी-कभी आपसे पूच सकता है कि मैग्जिमम रेंज बताइए इसका उदलब क्या हो गया आप करोगे डियार अपॉन डी थीटा इस इकॉल टू जीरो और इससे आपको कुछ ना कुछ रेल अब यहां पर बेसिकली क्या है मैं आपको बता चाहूं कि अल्फा और यू है आपके कॉंस्टेंट क्या बैरी कर रहा है केवल थीटा ना हमने यहां पर आर को ठीटा के साथ डिफ्रेंसिट किया हुए देखिए यह आर की वैल्यू रखी हुए अंदर और वार है आपका ठ यहां पर सिर्फ और सिर्फ थीटा ही वेरियेवल है यहां पर यह दो कॉंटिटीज है आप आसानी से कर सकते हो राइट यहां पर देखो यू स्क्वाइर जी कॉस्ट अलफा आमने वहर ले लिया क्योंकि यह कॉंस्टेंट है तो अंदर यहां पर क्या बच्छेगा इस टर साइन अलफा अपॉन कॉस अलफा तो जो बेरिवल साब होता साइन स्कॉर थीटा डिफरेंशिट करोगे उतक्या मलेगा साइन थीटा इंटू इस बात अच्छा अब इसकी वाल्यूं में करनी है जीरो तो जाएर से बात ही जो कॉंस्टेंट है यह तो जीरो हो नहीं सकता ह जीरो किया होगा केवल केवल अंदर वाला पार ठीक है जो इस ब्रैकेट के आपर अंदर है अमने जब इसको जीरो किया तो आपको देख रही है एक्वेशन ठीक है यहां से आपको मिलाएगा पॉर्ट टू थीटा इस इकल टू टैन अलफा अब आपको आपको आपर आडे आप जो भी यूज़ करना चाहें कर लेजिए और आपको यहां पर मिल्यागा इसी प्रकार से तू थीटा इसकल टू पाइवाइट टू माइनस अलफा अब आपको यहां पर पता चल चुगा है यह रिलेशन इस रिलेशन की हेल्प से हम लो देखो यहां पर साइन टू थी था ठीक है अब आप इन दोनों वैल्यूस की यूज़ करोगे इस पूट करोगे जो आर की क्विशन थी यहां पर ठीक है इसमें आप पूट करोगे तो सॉल्व करनेक बाद आपको आप यहां पर कुछ ऐसा आंसर मिलेगा आर मैक्स इसकल टू स्कॉर अपॉन जी बन प्लस साइन अलफा फिर इसी बात आप आराम से पहुच करके एक क्यों देख लिए तो था आपका अब वार्ड के लिए जब आपको कैसे सेंड करना था इसको कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि इसी इंक्लाइंट प्लेन पे पार्टिकल यहां से यहां सेंड किया जाए उस कंडिसम जो आपको प्लस साइन अलफा मिल रहा था उसके मिलेगा माइनस साइन अलफा आप एक वार खुद से ट्राई कीजिए ठीक है अब आगे बढ़ते हैं तो यह तो होगी ऐक्वेशनस अब बात करते हैं नुमेरिगल की प्रॉब्लम सॉल्वेंग की उसमें कैसे आंसर आएगा ठीक है कैसे प्रॉब्लम को पहले समझते हैं यहां पर आपके पास एक इन्कलाइंट प्लेन है ठीक है जो कि अलफा यानि कि जो हमारा ओर्जिनल था यह वाला एक्स इसके पर्पेंडिकल डायक्शन में चला जाएगा ठीक है अब आपको बताना है क्या है कि यह व्युंद सिख पूरी जन्न है में लोट के आने तक टायम कितना लगा इस इप क्या लगा अच्छा कि अब यांपर द्यान से देज़ीं इसको सॉल्ब कैसे करें एक तुम्लों भी टैकिनिक समझ के आया है कि क्या इसको नए एकस मानो इसके परपंड़िक नया पाइ इसके लावा इसमें लोग और क्या-क्या निकाल सकते हैं देखिए इंफॉर्मिशन में बोल रहा है कि हमारा पार्टिकल था इलास्टिक अच्छा इलास्टिक का मतलब यह होता है अभी लिए आप जान लीजिए कि जितनी वल्टिटी से टक राएगा उतनी से वापस आएगा और इसकी वल्टिटी जो है चेंज नहीं होगी ठीक है डार्टिकल चेंज हो सकता है बड़ उसका जो एमाउंट है मैनिट्वट है वह चेंज नहीं होगा ठीक है अच्छा दूसी जिए क्या दिया हुआ है इसके साथ पर्पेंडिकुलर है अच्छा तो देखो यहां पर औ हमारी नई एक्स तो यह वाली है तो हमें इसके पर्पेंडिक लाइन कीचे यहां पर इसी पॉइंट पर एसको हमें ऐसे बढ़ाते हैं तो आप ध्यान से देखो क्या मिलेगा मैं यहां पर यह अल्फा है यह तो होगी 90 आप देखो और यहां पर यह हो जाएगी 90 यह वाली दो नहीं मिलागे तो अब देखो अल्फा एंगल कहां होगा इसी अल्फा यह क्या मिलेगा इतना इंगल इतना पाइवाइट टू मानिस अल्फा इतना क्या हो जाएगा अल्फा यानि कि यह जो एंगल है आपको मिलेगा अल्फा अच्छा ओकी ठीक है नाव अब और और क्या हो सकता है दूतरी बात आप यहां पर देखिए जब यहां पर इस X से टकराएगी ठीक है तो देखो बलस्टी यहां पर यह एंगल अल्फा बन रहा है यानि कि आपको कुछ क्मपोनेंट मिलेगे एक Stream मिलेगा आपको UX और यहां जो मिल रही होगी आपको यह पीडिवाई देरीखार यहां धिये एंगल मिलेगा आपको अल्फा या ने कि आपको मिलेगा यहां पर टैन आल्फा इस एक्वार रखना है पडर दिक्टा मत तूर इंट इसAAब मैरी 2 effort है before collision to net भी आएगा वह आ जाएगा after collision मैंने टूट की बात हो रही है यहां पर अब क्या करें ठीक है बस समय आप इसी इन्फर्मिक्स का यूज करना है को इसको माना था इसको थीटा महान लेते हैं वा जाएगा आपको यूजन-थीटा और इस बाई इक डिर्यक्षन मेस्क्ट गाव जाएगी जी कौस अलफा माना यीज की बस हो जाने से चाहिए सवाल सब्सक्राइब करें तो हमने बस यहां पर इसी पैटरन को यूज किया हुआ है तो दियान से देखिए हमने आपर क्या किया हुआ है यह हमारा और एसे लिए यहां पर आपको देख रही है जी कॉस अलफा और जी साइन अलफा तो सबसे पहले हमने क्या किया हमें निकाला तक यहां से यहां से श्टार्ट वह जब पहली बार टकर आया इस प्लेन पर टीक है तो इस कंडिशन में आप ध्यान दो क्या होगा जो वी वाई ह है जो भी वाई है यानिकी जो बल्षटी उसकी जब ए पॉइंट पर है य तो वही होगी मैनिट्यूट में जो स्टार्टिंग पॉइंट यानिकी ओ पॉइंट पर थी ठीक है बाई डिरिक्शन में आने की यू साइन थीटा पट पहल जा रहे थी ऊपर अब जा रहे यह नीचे तो आप जा जा जाएगा क्या मैनस इसको आप पूट कीजिए ठीक है तो माइनस यू साइन थीटा इस एक लेकर ए तक यानि ओ से लेकर ए तक अब ए से उपर को जारी बी पॉइंट तक ठीक है निकालेंगे इसके पले मैं निकालने पड़ी की बेलो सेटी के लिए रितने सी बात ओके अब देखो ध्यान से बेलो से जो मैं आपको अल्रेटी बता चाहूं क्या कि जस्टेटिंग ग माइनस में ओके और यू एक्स क्या हो गया अब जो एक्स के डाक्स में जो बलशोटी थी बहो जाएगी आपकी बी एक्स मेंने माना हुए श्टार्टिंग थी आपकी यू एक्स थी था ए इंटू टी एक लुक ए जागी माइनस जी साइन अल्फा राइट आप इस सब करो तो देखो यू कॉस थीटा माइनस जी साइन अल्फा और टाइम अभी निखाला था टू यू साइन थीटा पॉन जी कॉस अल्फा अब इसको सॉल्ट करोगे तो आपको यहाँ पर यह क्वेशन ही सेगंड मिल जाएगी ठीक है कि इसी बात ओके नाव हम लोग पहल भी समझ थीटा टैन अल्फा ही रिलिशन आगे बहुत ज्यादा यूजफूल होने बाला है ठीक है इसकी बाद जो हमारी बल्षुटी टोटल निकल के आले के आ जाएगी देखो वी स्क्वाइर इसक्वार टू दौनों कंपोनेंट का स्क्वाइर राइट यहाँ पर आप दौनों क और विवाजी तो आपको पता ही है क्या थी यूजफान थीटा मानिस ती इसको आप सॉल्व करोगे तो बहुत एक कॉम्प्लिकेट से क्विशन बनेगा इसको सॉल्व करने लिए आपको यहाँ पर बन इसकॉल टू थी टैन थीटा टैन अलफा की नीट पड़ेगी आप द प्रकार ठीक है यानि कि आपकी ए पॉइंट पर जो वेलिटी का जो मैनिट्यूट होगा वह होगा यू आप थी ब्रेकेट पर बन प्लस एट सान स्कार थीटा का ब्रेकेट क्लोज अंडर रूट ठीक है आप इस क्लिक्शन को एक बार खुद से कीजिएगा बहुत ही चलें किया यह जो हमारा बलस टी है सेम रहेगा अच्छा अब हमने आपर एक चाला की की क्या हम लोग यह से भी जा रहे होंगे तो देखो यह इस ग्राउंड के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर है अच्छा अब हम लोग यूज कर लेंगे अपनी नॉलेज जो हमने नॉर्मल ड्राइट और जाएगा ठीक है हम इसको सिंबल दर्जित करेंगे ऐब मानके इसलेंगे पौरान हिए कॉड्व है वे यही ध्यान दो आपको यहां पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा देखो क्या यहां सीधा गया इस बेल सटी से यहां पर वील टीञा है एम अपर टीमिल विग वेल्व हमने यहां पर निकाल रखे यू अपॉन थी और यह ब्रेकेट में बन प्लस एट साइन स्क्वार थीटा ब्रेकेट क्लोज अंडर रूट राइट सिर्फ और सिर्फ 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 जी आ जाएगा तो आपको यहां पर वैल्यू मिल गए टी इसकल टू यू अपॉन थी जी डेकट बन प्लस एट साइन स्क्वार थीटा ब्रेकेट क्लोज इसका अंडर रूट इस बात अब हमें टाइम मिल चुका कि दुगा है दोनों टाइम मिल गए यहां से जो और से लेकर ए तक का और ए से लेकर बी तक का ठीक है अब ध्यान से देखो यहा तो इसका और जो कोई भी एनरजी लॉस नहीं हो रही है जितना टाइम लगेगा हम लोग क्या करेंगे इन दोनों टाइम को एड़ करके इसका मल्टिप्लाइग इंटू कर देंगे कौन से दोनों टाइम यानि कि दो टाइम जो हमारे पास हैं यहां पर एक टाइम यतना एक टाइम यह ठीक है दोनों टाइम को एड़ कर देंगे टू का मल्टिप्लाइग कर देंगे हमें फ्लाइट का रिटर्निंग तक का टाइम मिल जाएगा बस अब आप यहां पर सेंपली इसकी बैल्यूस पूट कीजिए नाव यहां पर ध्यान दो तो सव ज्काल में ठीटा तो दिया हुआ नहीं था तो में ठीटा होग यहां पर कलना है इलिमेन एक ठीक है और हमारे पास जो एक क्यूशन थी हम लोग निकल के आए थी यहे से निकल के आए i तेन थीटा राइट अच्छा और अब यहां पर टेक्नोमेट्री की नॉलिज का यूज़ करना पड़ेगा इसमें हम लोगों को पता है कि साइन स्कार थीटा की वेल्यू होती है तेन स्कार थीटा डिवाइड वाई बन प्लस टैन स्कार थीटा ठीक है बस आप यहां पर इन डिवाइड वाई डीवाइड वाई फ्न प्लस एट surgeons हिए और सानिन टमाव लेंगे तो मिलेगा सिर्फ कॉष्ण वाई बडलाइड प्लस टैनल और यहां पर टा요 एको से आपको करोगे तो यह तो था इसका स्वाल करते हैं यहां पर सवाल बोल रहा है कि यह पार्टिकल इस थ्रॉन इन होरिजोंटल डारेक्शन विट इस फीड यू रॉम पॉइंट पी एड़ टॉप अपर टावर एस वन दा फिगर पर्टिकल हाइट एज इस पार्टिकल को सेंड के जा रहा है इस प्लेन पर गिर रहा है कि और यह जो प्लेन है ना इसका एंगल या इंगल धिटा है अब सवाल आप कर रहा है दूसरी बात क्या पूज रहा है डिस्टेंस फ्रम दा फॉट ऑप टावर का फूट है वहां से इसकी डिस्टेंस यहां पर यह हिट कर रहा है तो क्या क्या पूज रहा है इसको कैसे सॉल्ब करें तो देखो एक दो बात जो पूज रहा है कि नॉर्मली टक्राना चाहिए इसका मतलब क्या हो गया यह जो आपका प्लेन है ना ठीक है तो जो बलिशुटी का जो कम्पोनेंट होगा ना वो केवल और केवल पर्पेंडिक इस तरह सरे एक बात दूसरी बात क्या है ऑने दुपर लिए इसके साथ जो एक्चॉलि आर्थ है उसके साथ होड़िए और तो अथों में क्या करना होगा व्लोगतुमली टेक्निक शीक चुके नई एकसे बनाइंगे और उसके साथ नहीगे तो नहीं गया पंदा है इसके स तो यहां पर कुछ कैसा देखेगा यह होगी है तो यहां पर क्या होगा यहां पर आएगा परक्यों क्यों क्यों यह लाइन और यह दोनों है परल। यह अगी थीटा है यह खिए यह खेक है अगर यह हें सिधाइस और यह और यह पूद्रा लेक्शन है यह मीन्ही अफिर फॉर्ड आउट कर सकती हो कैसे देखों हिए एंगल और एंगल सुपक्रिण एक लोगेल तो आपको देख रहा है असानी से ना यहां तक क्लियर है ठीक है अब क्या करना है देखो चीदिसी बात है एक यू को इस्ट एक्षन में करेंगे तो यू कॉस्ट इप्टा और माइस वाई में जाएगा तो आपको मिलेगा यहां पर वाई की जगह माइनस यू क्या है एक यू क्या मिलती है आपको यहां पर यह जी है यह पर लेगा जी कॉस्ट इटा जी साइन थीटा इस वाद क्योंकि जो प्लेन का एंगल वह थीटा है ठीक नौ पस इतना करने से आपको सॉल्ब करना है साथ एक चीज़ याद रखने है क्या यह जो डी पूछी गई है कि कैसे मिलेगी आपको देखो द्यान से देखो यह डी इद्दो पार्ट का होगा यह डिस्टेंस और एक यहां से जहां पर टकरा रहा होगा ठीक है त्यानी कि अगर आपको डी मिलेगी डी स्कल्टू मिलेगी एक साइन ठीक है तो यह तो होगया पूरा कॉंसेट यह आप चाहो तो यहां से खुल से सॉल्ब करो नहीं तो मैं आपको आगे एक्स्पन कर रहा हूं वहां से आप समझ सकते हैं तो देखिए हमने आपस तवाल को बिल्कुल ठीक एसे ही सॉल्ब कर रखा है तो हमारी यू को सिटा आपको देख रही है और यहां पर यू साइन ठीक रही है एक्सिंपल सी बात है हमें क्या करना है हमें कराना था नॉर्मल इंसिदेंस वी एक्स इस पॉइंट पर जो हमें मिल लिए होगी वी एक्स क्या हो जाएगी जीरो तो देखो वी एक्स क्या होगी चीजी बात है हम लोग फ़र्मुला जानते क्या वी इसकल टू यू प्लस एटी कंपोनेट के एक वर्डिंग कर दीजे तो वी एक्स एक्स क्या था हमारा यू कॉस थीटा माइनस जी सान थीटा इंटू टी आपको टैम मिल निकल के आ गया ह इसकल टू यू कॉस थीटा डिवाइड वे जी सान थीटा एक टाइम आ गया इस्ट्राइकिंग का ठीक है हमें निकालना स्पीड पर हमें सिर्जो और इंफॉर्मिशन है वो क्यों इतना है कि यह हाइट एच है अच्छा में इसमें जुगार और कर सकते क्या देखो अगर म नीचे है तो मारे अच्छ थीटा हो जाएगी ना इसकी हैल्प से हम लोग क्या कुछ निकाल सकते हैं कुछ फांड आउट कर सकते क्यों कि देखो यहां पर हम आपकर टी पता है हम आपास एपता है एस की वैलू भी पता है माने एच कॉस थीटा तो क्या मैं यू मिल सकता है लगतूरा मिल सकता है तो महात करके देखते हैं हम ने लगत कि उसको इसको स्विट टा है तो आमको यहां पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगगा क्या सब्सक्राइब देखो क्या करेंगे करेंगे 2G को इधर और यह 2 प्लस कॉर्ट स्कार थीटा को भी सिफ्ट किया तो आपको बहुत ही आसाने से क्या मिल जागी देखो यू स्क्राइब टू टू जीए डिवाइड वाई टू प्लस कॉर्ट स्कार थीटा यू क्या लिए इतनी सी बात अच्छा अब हमें निकालना था क्या टोटल डिस्टेंस कॉंसेप्ट में आको पहले पहली समझा चुका हूं क्या हो जाएगी डी इसक साइन थीटा प्लस इसकी रेंज ठीक है रेंज के लिए क्या करेंगे यू टी प्लस हाफ एटी स्क्वाइर अब एक्स के कॉर्णिक से वैल्यू पूट करने है राइट तो देखो यू एक्स की वैल्यू थी यू कॉस थीटा एं तो समी रहने वाला ताइम आप फ्लाइट म आपको यहां पर मिल लेगा आर इसकोल टू यू स्क्वाइर को स्क्वाइर तीटा डिवाइड वाइड वाइट टू जी साइन अब यू के वैल्यू आप निकाल चुकियो राइट अब जो टोल्टल डी निकालने थी हमें ठीक है क्या थी एच साइन थीटा प्लस आर इसमे आपको समझ में आया है तो प्लीज इसको आप हमबर्ग समझके कि किजिए ठीक है स्वाल में इतना सिर्फ बोल रहा है कि किया आपको चाहिए मिनियूम स्पीड ताकि यह जो बॉल है जिसकी हाइट है ठीक है यहां से फेकने पर यह बॉल क्रॉस हो जाए ठीक नाव इसकी है मैं आपको हिंट के दे दे रहा हूं यह यह है यह राइए यह एक है यह एक एक्लाइन बना सकते हो और आप यह पर रेंज मिल रहे क्या है आपको अपना दिमाग लगाई है और आप हाइंडाओट कि जिरू करें, thank you and have a nice day.